Welcome friend, yukti ias के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं अमर अरविंद आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोग बेहतर तरीके से अपनी तैयारी को अंतिम रूप देने का प्रयास कर रहे होंगे। इस चैनल पर सबसे पहले जो अभी अभी जुड़ रहे हैं, सबसे पहले चैनल को शेयर कर, सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। और जो हमारे पुराने मित्र हैं चैनल को शेयर भी किया कीजिए ताकि और भी लोग हमसे जुड़ सकें। चलिए yukti ias के संदर्भ में आप लोग कुछ बातें बता दीजिए। yukti ias के प्लेटफॉर्म पर आप लोगों को क्या अवेलेबल है उससे पहले सबसे पहले जान लेते हैं। यहाँ पर टेस्ट अवेलेबल है, सारे टेस्ट अवेलेबल, जैसे UPSC, BPSC, JPSC, RPS, UPPCS, MPPCS, Uttarakhand और छत्तीसगढ़ पीसीएस, इन सभी लोगों का अवेलेबल कराया जा रहा है। और साथ ही साथ एसएससी बूस्टर, एसएससी के जितने भी आपको सेगमेंट है, टेस्ट सीरीज वो अवेलेबल है विथ एक्सप्लेनेशन हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में है। साथ ही साथ banking, railway, UP, UP Bihar SI booster के नाम से है, एफ, एफसीआई है, दरोगा, डीआरडीओ है, आईबी, एयरफोर्स आदि बूस्टर के नाम से आपको अवेलेबल कराए जा रहे हैं, जो आपको सबसे मिनिमम कॉस्ट पर तीन हज़ार तीन सौ निन्यानवे ओनली रुपीज़ में आपको दो हज़ार का टेस्ट अवेलेबल कराया जा रहा है। वो आप लोगों को बार बार इसके संबंध में सूचनाएँ दी जाती है। हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, वेबसाइट के थ्रू आप हमें देख सकते हैं, गूगल प्ले आप लोग डाउनलोड करके yukti ias के जो भी फैसिलिटी दी जा रही है उसका आप लोग फ़ायदा ले सकते हैं। साथ ही साथ मेल आपको ईमेल कर सकते हैं yukti I yukti I S twenty at Gmail dot com पर, और जो भी नंबर दिए, जो भी क्यूरी हो दिए गए नंबर पर आप हमसे संपर्क करते हैं, कर सकते हैं। हमारा टैग लाइन है, अभी अभी नहीं, अभी नहीं तो कभी नहीं, अपना मोबाइल अपनी कोचिंग। इसके संदर्भ में बातें और भी देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हैं उसको समझ। जैसे scholarship Test यूपीएससी को लेकर चलाया जाएगा, सत्ताईस को यह स्कॉलरशिप होगा, सात से नौ पीएम के बीच में होगा। और इसमें जो भी टॉप थर्टी होंगे उन्हें विभिन्न प्रकार के डिस्काउंट दिए जाएंगे, जिसमें टॉप टेन स्टूडेंट होंगे फिफ्टी परसेंट, टॉप नेक्स्ट जो टॉप स्टूडेंट टेन स्टूडेंट वो थर्टी परसेंट, और नेक्स्ट जो टेन स्टूडेंट होंगे टॉप टेन उसके बाद ट्वेंटी परसेंट, अर्थात टॉप जो थर्टी होंगे स्टूडेंट होंगे, टॉप थर्टी स्टूडेंट, उनको किसी किसी रूप से आपको डिस्काउंट हर प्रत्येक कोर्स में दिया जाएगा। साथ ही जो इस टेस्ट सीरीज में जो टॉप पाँच सौ स्टूडेंट होंगे उन्हें वन लाख इक्कीस हज़ार अर्थात एक लाख इक्कीस हज़ार का कूपन वाउचर दिया जाएगा, ताकि वो अपने जो भी तैयारी कर रहे हैं उसमें उनका लाभ उठा सके। यह टेस्ट सीरीज आपको स्टार्ट हो जाएगा दो फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा, जो यूपीएससी का जो डिक्लेयर डेट है उससे पहले समाप्त कर दी जाएगी। इस स्कॉलरशिप में ज़रूर भाग लें। चलिए उसके अतिरिक्त और भी है bpsc के संदर्भ में जो 67 bpsc है उसके संदर्भ में बातें कर लेते हैं। ये टेस्ट सीरीज जो चल रही है उसमें कुल इक्कीस टेस्ट है, एक free test था, सब्जेक्टिव टेस्ट सात है जिसमें से दो हो चुका है, एक पॉलिटी और आज एक हिस्ट्री था उसका हो चुका है। जो भी टेस्ट अभी तक नहीं दिए जाके शामिल हुई है और देखिए क्यों दावा किया जा रहा है, इससे आपको अगर आप इस टेस्ट सीरीज़ के टोटल सेगमेंट को कर लेते तो आपका पीटी सिलेक्शन पक्का और एवरी 110 के पार आपका स्कोर ज़रूर होगा। तो इसके संदर्भ में जो चीज़ें हैं, यह टेस्ट सीरीज 14 जनवरी से स्टार्ट है, जिसका फ़ी छः सौ निन्यानवे था, जिसे डिस्काउंट कर एक सौ निन्यानवे किया। इसकी वैलिडिटी दो साल तक होगी और यह हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में होगा। ये सब कॉन्टैक्ट का माध्यम है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है रिपब्लिक डे सेल चल रहा है, ये जो 21 तारीख तक, 21 से 26 तारीख तक अवेलेबल होगा, जिसमें सभी कोर्सेज जो होंगे उसमें आपको yukti ias थर्टी टाइप करके थर्टी परसेंट डिस्काउंट आप ले सकते हैं। तो यह रिपब्लिक सेल है, रिपब्लिक डे सेल है, इस पर आप ज़रूर इसका फ़ायदा लें। चलिए आज देखते हैं जो bpsc का टेस्ट सीरीज़ था, 67 bpsc history subjective test था, उसमें कौन-कौन से सेगमेंट से प्रश्न पूछे गए हैं और किस रूप से उसका व्याख्या होगा, किया जाएगा। तो पाषाण काल, सिंधु सभ्यता और वैदिक काल से टोटल 10 प्रश्न पूछे गए हैं। बौद्ध धर्म, जैन धर्म, एक सेकेंड, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, यूनानी आक्रमण, मौर्य साम्राज्य, मौर्योत्तर काल, गुप्त काल, दक्षिण भारत के स्थापत्य कला, इससे आपको टोटल 20 प्रश्न पूछे गए हैं। तो इस प्रकार टोटल 30 प्रश्न किए गए हैं प्राचीन भारत से। उसके बाद नेक्स्ट है दिल्ली सल्तनत का, दिल्ली सल्तनत तो उसका प्रशासन, विजयनगर साम्राज्य उसका प्रशासन, इससे आपको टोटल 15 प्रश्न पूछे गए हैं इस टोटल 150 का जो क्वेश्चन है सब्जेक्टिव का उसमें। तो देखिए किस प्रकार से सारे टॉपिक को कवर किया गया है। इस अगर ये सेगमेंट कर लेते, इससे अतिरिक्त आपका हिस्ट्री से कोई प्रश्न नहीं होगा, इसका दावा है। और जो भी सेगमेंट आपको टोटल 21 सेट कराए जा रहे हैं उसमें आप निश्चित होकर पीटी की तैयारी करते रहिए। सारे सारे चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप आप लोगों के लिए उपलब्ध कराया जा रहा है। नेक्स्ट देखते हैं उत्तर भारत के दक्कन और प्रांतीय राजवंश, भक्ति और सूफी आंदोलन और मुगल वंश से आपको 15 प्रश्न होंगे। इस जो सेगमेंट है इससे आपको प्रश्न ऐसे देखने को मिलेंगे। यूरोपीय कंपनियों का आगमन और विकास से 5 प्रश्न होंगे, इसमें 5 प्रश्न आपको जो होंगे। उसके साथ ही साथ अठारह सौ सत्तावन का महाविद्रोह या विद्रोह, आधुनिक भारत शिक्षा प्रेस के विकास, इससे संबंधित 10 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे इस सेगमेंट में। सब्जेक्टिव हिस्ट्री जो 67 का चल रहा है। उसके बाद आपको सामाजिक और धार्मिक सुधार से 10 प्रश्न पूछे गए हैं। राजनीतिक संगठन और उसमें 1905 से 1920 के राजनीतिक आंदोलन जितने भी प्रकार के हुए हैं उसमें से आपको 30 प्रश्न आपको देखने को मिले, क्योंकि ये सेगमेंट ज़्यादा होता है इसलिए इस पर ज़्यादा फोकस किया गया है। मॉडर्न हिस्ट्री जान ही रहे हैं, ज़्यादा प्रश्न आप लोगों को पूछा जाता है bpsc में, तो इसलिए इस पर विशेष बल दिया गया है। और 1920 से उन्नीस सौ सैंतालीस के राजनीतिक आंदोलन, उससे भी आपको 30 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। अर्थात जो 1905 से है, अर्थात कांग्रेस की स्थापना के बाद से मान के चलिए, और उन्नीस सौ सैंतालीस तक कुल आपको 60 प्रश्न देखने को मिलेंगे। यहाँ से ही प्रश्न आपको अधिकतर मॉडर्न हिस्ट्री में प्रश्न देखने को मिलता है, तो आप निश्चित होकर टेस्ट दीजिए, तैयारी कीजिए। भारत के विभाजन और स्वतंत्रता पश्चात वैधानिक वैधानिक विकास से उसे 5 प्रश्न आपको रहेंगे। तो इस प्रकार देखा जाए तो एशियंट, मेडावल और मॉडर्न History का जो टोटल सेगमेंट है उसको सभी को महत्वपूर्ण सेगमेंट को शामिल कर दिया गया है। इसमें जो डेढ़ सौ प्रश्न है उससे ज़रूर आपका पंद्रह से बीस प्रश्न जो होते हैं History का वो आपको ज़रूर तैयारी कर जाएंगे। तो चलिए बिना समय गवाए आगे बढ़ते हैं हम लोग कि आज के प्रश्न में जो आज आज विशेष रूप से वीडियो लंबा हो जाता है, जानते ही आप लोग, तो सेगमेंट बाय सेगमेंट शामिल किया जाएगा। अभी दस प्रश्न का, बीस प्रश्न का, उसके बाद पंद्रह प्रश्न का, इसी तरह सेगमेंट बाय सेगमेंट आपको शामिल किया जाए। तो चलिए आज हम लोग दस प्रश्न का विशेष चर्चा कर लेते हैं। क्या है तो क्या है, पहला प्रश्न देख लेते हैं। पहला प्रश्न आप लोग को है, हाँ, पहला प्रश्न आपको कांस्य और लोह युग के का त्रियुगीन विभाजन किनके द्वारा किया गया, निम्नलिखित में से किनके द्वारा किया गया। तो पहला ऑप्शन है थॉमसन, दूसरा लुबार्क, टेलर और चाइल्ड। और ये सेम ऑप्शन आपको एक्सप्लेनेशन इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट को भी उपलब्ध है, जो इधर लिखा हुआ उधर भी सेम टू सेम लिखा हुआ है। तो आप लोग कोऑपरेट कीजिए ताकि हमें समय बचे और जल्द से जल्द इसे समाप्त कर ले। पीडीएफ जब मिलेगा टेलीग्राम चैनल पर आप जुड़िए, टेलीग्राम चैनल से युक्ति टाइप टाइप कीजिएगा या बार कोड नहीं दिया रहता है युक्ति का, उसे स्कैन कर लीजिएगा, हमसे जुड़ जाइएगा। चलिए, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे लिंक दिए रहते हैं, आप वहां से भी जुड़ सकते हैं। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए होगा, थॉमसन के द्वारा यह बोला त्रियुगीन त्रियुगीन विभाजन किया गया कांस्य और लोह लोह युग का। तो इसका एक्सप्लेनेशन के तौर पर देख लेते हैं क्या है। तो ऑप्शन सॉल्यूशन के तौर पर और एक्सप्लेनेशन जो जिसे कहा जाता है, वर्ष अठारह सौ अठारह से उन्नीस अठारह सौ बीस में डेनमार्क के कोपेनहेगन में एक आयोग के और ये कोपेनहेगन आप लोग जरूर याद रखिए, कोपेनहेगन बहुत ही महत्वपूर्ण जगह है। यह बार बार आपको History में, पॉलिटी में, आईआर में, या तो आपको फिर इन्वायरमेंट के सेक्शन में आपको कोपेनहेगन बार बार देखने को मिलेगा, तो इसका विशेष आप लोग जानकारी रखिएगा। तो चलिए, आयोग के रिपोर्ट के आधार पर पाषाण, कांस्य और लोह युग को त्रियुगीन विभाजन थॉमसन के द्वारा किया गया था। थॉमसन ने अठारह सौ छत्तीस ईस्वी में इसकी इसकी इसी वर्गीकरण के अनुसार संग्रहालय की वस्तुओं का विवरण प्रस्तुत किया था और प्रकाशित किया था। तो थॉमसन यह महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप लोग इसको देख लीजिएगा, इसके संदर्भ में बहुत सी बातें और भी आगे मिलेगी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपको दूसरा प्रश्न क्या है, दूसरा प्रश्न आपको है, इस प्रश्न को बेहतर तरीके से देखिएगा। प्राचीन कृषि के प्राचीनतम उपलब्ध साक्ष्य भारतीय उपमहाद्वीप में किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? पहला ऑप्शन ए कोल्डिवा, दूसरा बुर्जहोम, तीसरा देख लेते हैं नीचे में पीडीएफ में है, चलिए देख लेते हैं तीसरा क्या है। तीसरा आपको मेहरगढ़ और ऑप्शन डी ब्रह्मगिरी और ऑप्शन ई उपयुक्त कोई नहीं, एक, एक से अधिक जान बिहार का यह स्पेशल ऑप्शन होता है तो इसे ऑप्शन ई में बोलूँगा। चलिए, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन ई होगा, क्योंकि इसका प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ मिला है? आपको लोहरादेव से मिला है, प्राप्त हुआ है। तो देख लेते हैं क्या है। नवीनतम खोजों के आधार पर भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि के साक्ष्य उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर स्थित लोहरादेव लोहरादेव यहाँ की उन्नीस 9000 ईसा पूर्व से 7000 ईसा पूर्व के बीच चावल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। उल्लेखनीय है कि इस नवीनतम खोज के पूर्व भारतीय उपमहाद्वीप प्राचीन कृषि के साक्ष्य मेहरगढ़ को माना जाता था। तो प्रश्न यहाँ अगर मेहरगढ़ है और यहाँ पर देखिए थोड़ा सा कन्फ्यूजन आप लोगों को इस रूप से होगा कि कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य उपलब्ध है। तो जब कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य पूछ रहा है तो अर्थात यह इन्फिनिटी आप लोगों को यह नहीं बताया गया कि निम्नलिखित में से, अगर निम्नलिखित में से प्रश्न हो तो आपको यहाँ पर मेहरगढ़ हो जाएगा, नहीं तो अगर सभी होलिस्टिक पूछ रहा है तो होलिस्टिक में आपको आपको नवीनतम जो साक्ष्य प्राप्त हुए हैं लोहरादेव से वहाँ हो जाएगा आंसर में। तो आप लोग इस ऑप्शन को देखिएगा ध्यान से, इसलिए ऑप्शन बहुत खतरनाक ऑप्शन ई है, तो आप लोग इसे ऑप्शन ई को इतना हल्के में मत लें। चलिए नेक्स्ट देखते हैं तीसरा प्रश्न क्या है। तीसरा प्रश्न आपको है मानव युग मानव युग मानव युग युग में समाधान में तीन मानव कंकाल के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो यह मानव युग के समाधान अर्थात जो भी समाधान प्राप्त हुए हैं, सौ अंतिम जो संस्कार करने की पद्धति थी उसमें तीन मानव कंकाल एक साथ कहाँ अवशेष प्राप्त हुए? पहला ऑप्शन सराय नहार राय, फिर Damdama, option C Langraj, option D Mahda और उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? उसका सही उत्तर आपको ऑप्शन डी होगा। चलिए और यहाँ क्या क्या है इसको देख लेते हैं। तो इसमें आप लोग को देखिएगा गंगा घाटी के स्थित प्रतापगढ़ जिले उत्खनन के फर्शों सरा, सराय नहार राय, इसमें पांच कंकाल के अवशेष मिले, युग्म कंकाल मिले हैं। यहाँ भी दमदमा में भी आपको पांच कंकाल के कम पांच युग्म से समाधान के अवशेष प्राप्त हुए हैं, जिनमें तीन मानव कंकाल और युग्म और महदा में से प्राप्त हुए हैं। शेष समाधान एक एक प्राप्त हुए हैं। अर्थात कहने का अंतर यहाँ पर पाँच प्राप्त हुआ है, दमदमा में पाँच प्राप्त हुआ है और महदवा में आपको यहाँ पर आपको तीन प्राप्त हुए और जो एक बच गया लंगराज वहाँ पर एक समाधान प्राप्त हुए हैं। तो इस प्रकार के भी प्रश्न आपको ट्रिकी प्रश्न पूछा जा सकता है। पाँच कहाँ पूछे प्राप्त हुए हैं, तीन कहाँ प्राप्त हुए, एक कहाँ प्राप्त हुए, दो कहाँ प्राप्त हुए, तो इस प्रकार के प्रश्न देखने को मिल सकता है। तो ध्यान से आप लोग इस चीज़ों को ध्यान से देखिए, पढ़िए अवशेष के तौर पर। नेक्स्ट है एशियन History का प्रश्न चौथा देख लेते हैं क्या है। निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो जब नहीं है तो और विशेष करके आप लोग प्रश्न को देखिए, क्योंकि ऑप्शन ई ऑब्वियसली नहीं है, उपरोक्त में से एक और उसमें से कोई नहीं। यह नहीं पहले से ही नेचर का, नेगेटिव नेचर का पहले से ही फिर भी नहीं यहाँ प्रश्न पूछ रहा है तो आप लोग विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। तो देखते ऑप्शन में क्या, लोथल लोथल घग्गर नदी के किनारे, कालीबंगा भोगवा नदी के किनारे, मांडा प्रवरा नदी के किनारे, रोपड़ सतलज नदी के किनारे। तो उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसमें कौन सही नहीं है? तो इसका ऑप्शन सी मांडा प्रवरा नदी के किनारे स्थित नहीं है, बल्कि कहाँ स्थित है? यह आपको स्थित होगा कहाँ पर बताइए आप लोग, यह चिनाब नदी के या चिनाब नदी के किनारे स्थित है। तो देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन क्या है। एक्सप्लेनेशन मांडा चिनाब नदी के किनारे स्थित है, जबकि शेष नदियाँ सही सम्मिलित है। अर्थात लोथल कहाँ है? घग्गर, कालीबंगा भोगवा और रोपड़ सतलज नदी के किनारे है। और भी स्थल बताइए हमें, आप बताइए कि जो आपको मोहनजोदाड़ो किस नदी के किनारे है, और जो हाल ही में जो यूनेस्को ने सूची में शामिल किया है जिस स्थल को, वो कौन सा कौन सा नदी के किनारे है, कौन से नदी के किनारे। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या है। नेक्स्ट प्रश्न आपको पांचवें रूप में प्रश्न आपको देखने को मिलेगा सिंधु घाटी सभ्यता से ही। तो इसमें क्या प्रश्न है देख लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों के पूर्व में रखी जाने वाले निम्नलिखित में कौन से कारक महत्वपूर्ण है? अर्थात आर्यों के पूर्व रखे जाने के लिए जो मुख्य प्रमुख विशेषता है उस वो निम्नलिखित में से कौन है, ये देखने को यहाँ प्रश्न देखने को मिल रहा है इससे संबंधित। तो पहला क्या है, मृग भांड के कारण, मृग भांड इसका विशेष पद्धति थी, था इसके कारण आर्यों से पूर्व के सभ्यता मानी जाएगी। तांबा नगर नियोजन, लिपि, उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक, या इसमें से सभी है, एक से अधिक। तो इस प्रकार के प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। तो इसका सही उत्तर आपको क्या होगा? इसको सही उत्तर मृग भांड और मृग भांड के रूप में होगा, क्योंकि आपको देख सकते हैं सिंधु घाटी सभ्यता आर्यों के पूर्व की सभ्यता था, सभ्यता थी, और साथ में आपको नगर नियोजन के रूप में भी मिलेगा। अगर आपको पूर्व की ओर रखी गई विशेषता नहीं पूछे, इसके बाद यह पूछे सिंधु घाटी सभ्यता मुख्यतः किसकी थी, तो नगर नियोजन की थी। पर पूर्व जब पूछे तो पूर्व मृगभांड से ही अलग होता है। तो इस प्रकार से प्रश्न देखने को मिल जाता है। तो आप लोग इसको ध्यान से देखिए और ध्यान से पढ़िएगा। तो इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। पुरातात्विक साक्ष्यों के अलग अलग काल में पाए गए मृगभांड सिंधु घाटी सभ्यता के आर्यों के पूर्व पूर्व का सिद्ध करते करते हैं। क्यों करते हैं? क्यों काले रंग की आकृतियों चित्रित लाल मृदभांड सभ्यता हड़प्पा सभ्यता संबंधित संबंधित वही धूसर एवं चित्रित धूसर मृदभांडों से संबंधित माने जाते हैं। तो अलग अलग कार्यक्रम में आपको अलग अलग चित्र मृदभांड अर्थात सामान रखने के लिए जो हम लोग स्टोर करते हैं, स्टोर के लिए जो बर्तन का उपयोग करते थे, ये अभी जिस प्रकार हम लोग ड्रम का यूज़ करते हैं, उसी तरह हड़प्पा काल में आप लोगों को या आर्य सभ्यता में या वैदिक सभ्यता में मृद भांड का रूप में उपयोग किया गया था। तो उसके रंगों के आधार पर यह अलग किया गया है, पूर्व की सभ्यता मानी जाती है। अर्थात अगर मुख्य विशेषता पूछे तो नगर नियोजन, नहीं तो अलग अलग आप लोग समझ लीजिएगा, नहीं तो ये बहुत ही ट्रिकी प्रश्न है, यह ऑप्शन ई भी जा सकता है, तो ये इसलिए ध्यान से देखिएगा। चलिए ऑप्शन क्वेश्चन सिक्स देख लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता वैदिक सभ्यता से भिन्न थी, क्यों थी? इसके पास एक विस्तृत शहरी जीवन की विशेषता है। देखिए अब मैंने यही बात बोला कि आर्यों से प्रश्न देखिए पूछा है, आर्यों से पूर्व पूछे तो किस रूप से? मृदभांड से, और वैदिक सभ्यता से पूछे तो किस रूप से? देखिए चलिए देख लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता वैदिक सभ्यता से भिन्न थी क्योंकि इसके पास विकसित शहरी जीवन की सुविधाएं थी। इसके पास, सॉरी यहाँ किसके हो गया, इसके पास होगा, इसके पास चित्रित लेख चित्रलेखा लिपि थी। नेक्स्ट है, इसके पास लोहे और रक्षा शस्त्रों का ज्ञान का अभाव था। या ऑप्शन डी सिंधु घाटी सभ्यता लिपि भाव चित्रात्मक थी और उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑब्वियसली आपको ई चला जाएगा, क्योंकि यहाँ एक से अधिक उत्तर है आप लोगों को दिया हुआ। तो वह कौन कौन सा है तो आप लोग बताइए। तो एक तो पहला तो शहरी जीवन होगा ही, दूसरा होगा इसके पास चित्रलेखा लिपि भी थी, तीसरा आपको यहाँ पर भाव चित्रात्मक थे और इस पर शस्त्रों का ज्ञान नहीं था, वैदिक सभ्यता में शस्त्रों का ज्ञान हुआ था। तो चलिए यह देख लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय सभ्यता थी, जबकि वैदिक सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। सिंधु सभ्यता लिपि भाव चित्र, जबकि वैदिक सभ्यता के लोग लोहे और तथा रक्षा शास्त्रों का ज्ञान से युक्त थे, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता लोहे का ज्ञान का अभाव था। यहाँ लोहे का ज्ञान नहीं था, ना कि ता, तांबा का ज्ञान जबकि था। यहाँ पर मिश्र धातु का ज्ञान था। या यहाँ प्रश्न आपको पूछ सकता है, तो आप लोग ध्यान से रखिएगा कि मिश्र धातु का ज्ञान था, अगर केवल लोहे का पूछे तो नहीं था, पर कुछ मिश्र धातुओं का उपयोग करके ही उन्होंने कुछ उपकरण बनाए थे जैसे उनका ज्ञान था। सिंधु घाटी सभ्यता लगभग दो दो सौ पचास अर्थात ढाई हज़ार ईसा पूर्व दक्षिण एशिया के पश्चिमी भाग तक फैली हुई थी, जो कि वर्तमान पाकिस्तान से बल, बल पर, पाकिस्तान के बलूचिस्तान से भारत के दैमाबाद तक के नाम से जाना जाता है। अर्थात इसका वर्गीकरण अफगानिस्तान के बॉर्डर से लेकर इंडिया के उत्तर प्रदेश के दैमाबाद तक था, ऐसे था पूरा यह क्षेत्र था। तो नवीनतम साक्ष्य के रूप में जिसमें आपको कहाँ कहाँ का पूरा पाकिस्तान भी मान लीजिए, गुजरात और गुजरात के बाद उत्तर प्रदेश के कुछ क्षेत्र, जम्मू कश्मीर का क्षेत्र टोटल आपको यह शामिल था। तो बहुत विस्तृत सभ्यता थे, सभी लोग जानते हैं इसके बारे में। तो सिंधु घाटी सभ्यता मिस्र, मेसोपोटामिया, भारत, चीन और उसके सबसे बड़ी प्राचीन नगरीय सभ्यता में से भी अधिक उन्नत थी। जो भी उस समय तत्कालीन सभ्यता थी उसमें से सबसे उन्नत कौन थी? सिंधु घाटी सभ्यता थी।
इसके तीन चरणों वाले सिंधु घाटी घाटी सभ्यता में इसका वर्गीकरण करते हैं, तो वो कौन चरण है इसे देख लेते हैं। यही बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है वर्गीकरण। प्रारंभिक हड़प्पा सभ्यता जो तैंतीस सौ से छब्बीस सौ ईसा पूर्व मानी जाती है। प्रश्न यहाँ से पूछा गया है, आईएएस के प्रश्न में, यूपीएससी के प्रश्न में यह प्रश्न टॉपिक में यह प्रश्न आया है। परिपक्व हड़प्पा सभ्यता कब है? छब्बीस सौ से उन्नीस सौ ईसा पूर्व। नेक्स्ट है उत्तर हड़प्पाई सभ्यता उन्नीस सौ से लेकर तेरह तेरह सौ ईसा पूर्व। अर्थात इसका वर्गीकरण तीन वर्गीकरण किया गया है, प्रारंभिक, परिपक्व और उत्तर हड़प्पा। तो यहाँ से प्रश्न यूपीएससी में पूछा गया, तो आप लोग ध्यान से रखिएगा, यह प्रश्न यहीं से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट सातवां प्रश्न देखते हैं क्या है। सातवां प्रश्न है आपको सिंधु घाटी सभ्यता के को महान स्नानागार का महान स्नान कहाँ से प्राप्त हुआ? स्नान करने का एक स्नानागार था जिसे हमाम घर बोला जाता है, तो वो कहाँ से प्राप्त हुआ? पहला देखते हैं ऑप्शन, ऑप्शन आपको है option A Mohenjodaro, option B आपको Harappa, option C Kalibangan, option D आपको रोपड़, और उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो यह कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो यह मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुआ है सिंधु स्नानागार। और अन्नागार कहाँ से प्राप्त हुआ लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, कमेंट बॉक्स में बताइए कि अन्नागार कहाँ से प्राप्त हुआ है। हम चलिए इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं क्या है। सिंधु सभ्यता के महान स्नानागार साक्ष्य मोहनजोदाड़ो से प्राप्त, इसकी लंबाई उत्तर से दक्षिण की ओर पचपन मीटर और चौड़ाई पूर्व से पश्चिम की ओर तैंतीस मीटर, अर्थात पचपन बाई तैंतीस मीटर का यह अन्नागार था। समझ सकते कितना लंबा अन्नागार था। उस समय के तत्कालीन उस समय के बहुत बड़े बड़े स्थल के रूप में यह था और यह बहुत ही विस्तृत और सुदृढ़ अवस्था में अभी भी देखने को मिलता है। इसकी मोटाई क्या थी? इसकी सिंधु घाटी सभ्यता के लगभग एक, एक हज़ार ग्यारह सौ केंद्रों में, ग्यारह सौ केंद्रों में केंद्रों में 924 केंद्र जो थे भारत से ही प्राप्त हुए। तो देखिए कितना विस्तृत क्षेत्र था हमारी सभ्यता, हमारी प्राचीन सभ्यता कितनी विस्तृत और विस्तृत थी, जिसमें जो साक्ष्य सिंधु घाटी सभ्यता के अभी तक प्राप्त साक्ष्य जो है ग्यारह सौ प्राप्त हुए केंद्र, जिसमें से 924 केवल भारत से ही प्राप्त हुए हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। सिंधु घाट नदी के तट पर मोहनजोदड़ो स्थित वह स्थान पाकिस्तान में अवस्थित है, जहाँ बृहत स्नानागार, समाधान, दाढ़ी वाली पुजारी मूर्ति, नर्तकी की प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति और पशुपति मोहर मोहर प्राप्त हुई है। कहाँ से? आपको मोहनजोदड़ो से कांस्य की मूर्ति, अर्थात ये सब आपको जो साक्ष्य प्राप्त हुए उस पर भी प्रश्न आपको बार बार देखने को मिलेंगे, तो आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। नेक्स्ट है हड़प्पा रवि रावी नदी के तट पर ये स्थित यह स्थान पाकिस्तान में अवस्थित, वर्तमान पाकिस्तान में अवस्थित है। आपको यहाँ से विशाल चबूतरों वाले छह अन्नागार दो कतार में मिली गई है। छह अन्नागार अर्थात दो कतार में छह अन्नागार थे, ऐसे आपको वो आपको प्राप्त हुई है। तो दो कतार में शामिल थे। तो इस प्रकार यहाँ से बहुत ही महत्वपूर्ण आपको अवशेष मिला। अभी मैं कमेंट बॉक्स से पूछा भी था, तो जल्दी फटाफट कमेंट में आप लोग आंसर दिया कीजिए, नहीं आगे वो प्रश्न आपको वो पूछ लिया जाएगा, उसका आंसर भी पता चल जाएगा। तो आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में अपना आंसर दें ताकि इस, इससे जो भी हो आपकी तैयारी और बेहतर हो सके। और हड़प्पा से क्या मिला? विशाल चबूतरों वाले छह अन्नागार के साथ साथ लिंग और योनि के पाषाण प्रतीक मिले हैं और मूर्ति देवी की, मातृ देवी की मूर्ति, लकड़ी की औखली की गेहूं और जो पासा, ताम्र, ताम्र तुला और दर्पण पाए गए हैं। तो दर्पण किस रूप के दर्पण थे? शीशा वाला दर्पण नहीं था, ध्यान रखिएगा। दर्पण जब बोल दे तो शीशा वाला दर्पण नहीं था। इसी प्रकार इसके अतिरिक्त यहाँ कांस धातु भी, भी हिरन, कांस धातुओं की बनी हुई हिरन का पीछा करते हुए एक करते हुए आपको एक कुत्ते का साक्ष्य प्राप्त हुआ मूर्ति का। उसी प्रकार लाल बलुआ पत्थर पर बना हुआ पुरुष धड़ भी प्राप्त हुआ है। तो हड़प्पा से क्या प्राप्त हुआ, मोहनजोदाड़ो से क्या प्राप्त हुआ, ये महत्वपूर्ण आपको यहाँ पर शामिल कर दिया गया। और भी जो साक्ष्य है अगले जो प्रश्न आएंगे उसमें शामिल कर दिए गए हैं। यहाँ पर नोट एक ध्यान रखिएगा आप लोग, स्टुअर्ट पिगाट ने हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो को एक क्या बोला है, दोनों को विस्तृत जो सिंधु सभ्यता थी उसका दो राजधानियाँ बोला है। उनका यह टैग लाइन आपको प्रश्न यूपीएससी में पूछा गया है, पीसीएस में भी बहुत जगह पूछा गया है, जैसे यूपी पीसीएस में पूछा गया है, तो इसे आप लोग बेहतर तरीके से देख लीजिएगा और इसे याद कर लीजिएगा, कहीं आप लोग को यूज करना होगा मेंस के दौरान। नेक्स्ट है आठवां प्रश्न, देखते हैं क्या है। आठवां प्रश्न आपको है, निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? सामवेद का, यजुर्वेद का। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट है अथर्ववेद का और उपनिषद। उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर आपको ऑप्शन बी यजुर्वेद होगा। तो चलिए देखते हैं क्या है। सामवेद में कुल 1875 ऋचाएँ हैं, जिसमें से समान मत के अनुसार पचहत्तर सौ पचहत्तर, जबकि कुछ विद्वानों को निन्यानवे को छोड़कर शेष सभी ऋग्वेद से उपलब्ध या उपलब्ध है, ऋग्वेद में उपलब्ध है या उसका अनुकरण किया गया है यहाँ पर। अतः सामवेद का संकलन ऋग्वेद पर आधारित है। तो इस प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेगा आप लोग को। सॉरी सॉरी यहाँ पर यजुर्वेद हो गया है, मिसप्रिंट हो गया है, इसको देख लिया जाएगा, सुधार लिया। इसको आप लोग अभी रहने दीजिएगा क्योंकि यहाँ पर प्रश्न आपको, ओ सॉरी, ठीक है ठीक है, प्रश्न पूछा किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है, तो ठीक है, सॉरी सॉरी, मुझे ऋग्वेद नीचे ऑप्शन में मैं ढूंढ रहा था, सॉरी। चलिए नेक्स्ट है देख लेते हैं। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, नौवां प्रश्न देख लेते हैं क्या है। थोड़ा सा मिसप्रिंट हो जाता है, माइंडसेट से निकल जाता है। तो शतपथ ब्राह्मण का उल्लेखित राजा विदेह माधव से संबंधित ऋषि कौन है? तो इस प्रकार के ऋषि से भी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो इस प्रकार के प्रश्न आप लोग ध्यान से रखिएगा। यह प्रश्न पूछा भी गया है पीसीएस में, तो आप लोग को छत्तीसगढ़ के पीसीएस में यह प्रश्न पूछा गया है, तो यह प्रश्न ध्यान रखिएगा। यहाँ से कहीं आपको प्रश्न अब मिल जाए तो देख लेते हैं क्या है नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न में आपको ऋषि भारद्वाज है, ऋषि विश्वामित्र है, ऋषि ऋषभ है, ऋषि गौतम राहु राहुगण है, उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर आपको ऑप्शन क्या होना चाहिए? ऑप्शन आपको डी होना चाहिए, गौतम राहुगण। तो चलिए देखते हैं क्या है ऑप्शन डी। आर्यों के पूर्व दिशा की ओर अग्रसर विषय में शतपथ ब्राह्मण वर्णित विदेह माधव की असंख्य उल्लेखनीय है। इनके अनुसार राजा विदेह माधव ऋषि गौतम राहुगण थे। तो ये आपको ऋषि से संबंधित शतपथ ब्राह्मण में आपको यहाँ तक देखने को मिलेगा। इस प्रकार के प्रश्न आपको जो और इस आज के सेगमेंट जो सेगमेंट है उसमें दसवां और आखिरी प्रश्न देखते हैं, उसके बाद नेक्स्ट कल आप लोगों को अपलोड कराया जाएगा वीडियो। प्राचीन काल के आर्यों के जीविकोपार्जन का मुख्य साधन इनमें क्या था? कृषि, शिल्पकार, शिकार, व्यापार, इसमें कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ये बहुत बार प्रश्न पूछा है, bpsc में भी प्रश्न यह पूछा है। एक सेकंड, ये थोड़ा सा हिल जा रहा है, इसको सही कर लो। यह आपको bpsc में भी प्रश्न पूछा है, यूपीएससी में प्रश्न पूछा है, यूपीपीसीएस में भी पूछा है, जेपीएससी में भी पूछा है, छत्तीसगढ़ में पूछा, राजस्थान में पूछा। देखिए ये सभी जगह आपको प्रश्न देखने को मिला है। तो इस प्रकार के प्रश्न आपको हल्के में नहीं लेना है। यह लगता है इजी, पर इसके बहुत से सेगमेंट आपको ऐसे होंगे जो आपसे सॉल्व नहीं हो सकेंगे, तो इसको उस रूप से देखना है। तो क्या थे? यह कृषि होगा। तो आर्य संस्कृति मूलतः पशुपालक कृषक संस्कृति रही है। उसके बाद आपको ऋषि ऋग्वेद के कई मंत्रों में कृषि और उनके क्रियाकलापों का वर्णन प्राप्त हुआ। अच्छी कृषि के लिए वर्षा पर जो कामना की गई है, जिससे अर्थात जब कृषि पर वर्षा का कामना किया गया तो आप लोग समझ सकते हैं किस देवता का कामना किया गया। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट में बक्साइए कि इससे किस देवता का कामना किया जाता था या पूजा की जाती थी। पशु चराने और पशुपालन अनेक स्थानों का वर्णन उत्तर वैदिक काल कृषि प्रधान संस्कृति ही था। हालांकि उत्तर वैदिक काल भी इस दौरान कृषि प्रधान के रूप में देखा गया, पर बाद के जो काल थे वहाँ वर्गीकरण अलग अलग देखने को मिला है। इसके बाद भी बहुत से प्रश्न है एशियन के, उसके बाद आगे नेक्स्ट कर किया जाएगा। अभी फिलहाल इस सेगमेंट को समाप्त किया जाता है, क्योंकि छोटे छोटे सेगमेंट से अगर आप लोगों को उपलब्ध कराया जाएगा तो बेहतर तरीके से समझिएगा। पीडीएफ हालांकि आपको जो पेड ग्रुप है वहाँ पर प्राप्त होगा, तो आप लोग पेड जल्दी से जल्दी जो सब्जेक्टिव कोर्स है वहाँ पर आप लोग ज्वाइन कीजिए, ताकि आप लोगों को सारे पीडीएफ आप लोगों को उपलब्ध हो। जो free test था वो आप लोगों को अवेलेबल कराया गया है, दो दो टेस्ट फ्री कराया गया था यहाँ पर, एक स्कॉलरशिप के तौर पर एक टेस्ट के। तो आप लोग उसको देख के आप लोग खुद आकलन कीजिए। और टेस्ट जो पेड ग्रुप में बहुत कम लो फीस का रखा गया, आप लोग ज़रूर ज्वाइन कीजिए, ताकि जो भी चीज़ें हैं आप लोग इसका अब इस बार जो 67 bpsc होगा उसमें 107 110 के पार आप लोगों का स्कोर ज़रूर रहे, तो इसके लिए हमारा प्रयास। तब तक के लिए मैं अमर अरविंद आप लोगों से विदा लेता हूँ। धन्यवाद, जय हिंद।